Hello viewers, unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हूं इमरान। आज मेरे पास यहाँ पे जो डिवाइस है वो है Vivo Y12G glacier blue colour में ये डिवाइस है। इसी डिवाइस का पहले मैंने पेंटोम ब्लैक कलर का Unboxing किया था, और इस वीडियो में मैं Vivo Y12G smartphone की जो यहाँ पे Glacier Blue कलर है इसको Unboxing करेंगे। यहाँ पे देख सकते हो इसी स्मार्टफोन का बॉक्स कुछ इस तरीके से नजर आता है। चारों तरफ यहाँ पे Vivo Y12G लिखा गया है।
इसके अलावा यहाँ पे 5000 मिली एम्पियर का battery, side mounted fingerprint sensor और यहाँ पे होलोग्राफिक ग्रेडियंट कलर, ये सभी मेंशन किया गया है। थ्री जी बी रैम है डिवाइस में और thirty two G B internal storage. अब चलिए फिलहाल इसी Vivo Y12G smartphone को सबसे पहले हम Unboxing कर लेते हैं। जो शील है इसे ब्रेक कर दिया है। अब बारी है इसी स्मार्टफोन को Unboxing करने की और बॉक्स को यहाँ पे ओपन कर चुका हूँ और यहाँ पे एक सेक्शन है, इसी सेक्शन के अंदर सिम इजेक्टर है, इसके अलावा डॉक्यूमेंटेशन और यहाँ पे एक ट्रांसपेरेंट केस कवर फोन के प्रोटेक्शन के लिए दिया गया है। इसके अलावा ये Glacier Blue कलर में Vivo Y12G smartphone नजर आ रहा है, देख सकते हो। इसके अलावा बाकी कंटेंट्स देखा जाए तो यहाँ पे एक micro USB cable, data cable यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे एक एडॉप्टर मिलता है। इसके जो आउटपुट है वो 5 वोल्ट एंड 2 एम्पियर यानी 10 वोल्ट चार्जर यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है। और चलिए फिलहाल इस प्रोडक्शन से इस डिवाइस को निकालते हैं और यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से अमेजिंग लुक्स एंड डिज़ाइन के साथ Vivo Y12G smartphone नज़र आ रहा है। जी हाँ, काफ़ी बढ़िया लुक्स है, शानदार डिज़ाइन के साथ ये डिवाइस आता है और बैक बॉडी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है।
बैक बॉडी में यहाँ पे ग्लॉसीनेस डिज़ाइन के साथ ये डिवाइस देखने को मिल रहा है। बैक बॉडी जो है वो पॉलीकार्बोनेट की बैक बॉडी है, लेकिन ग्लॉसीनेस डिज़ाइन दिया गया है जिसकी वजह से ये बैक बॉडी ग्लास जैसा नजर आ रहा है। और यहाँ पे बैक बॉडी में नजर आ रहा है Vivo का ब्रांडिंग, इसके अलावा dual rear camera, LED flash और इस साइड से देखा जाए तो यहाँ पे volume rocker, power button, fingerprint scanner एक ही साथ नजर आ रहा है। नीचे की तरफ स्पीकर ग्रिल है, micro USB port, microphone and 3.5 mm audio jack भी नजर आ रहा है। और इस साइड से देखा जाए तो यहाँ पे सिम ट्रे नजर आता है, ट्रिपल स्लॉट के साथ ये सिम ट्रे आता है। ऊपर की तरफ कुछ भी नहीं है, नीट एंड क्लीन है। इस डिवाइस में दो कलर नज़र आता है। ये जो कलर है ये Glacier Blue कलर है। इसके अलावा पेंटोम ब्लैक कलर में भी ये डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है। और डिवाइस के लुक्स डिज़ाइन बिल्ड क्वालिटी मुझे खास करके बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। और आपको इस डिवाइस के लुक्स डिज़ाइन कैसा लगा नीचे कमेंट करके आप अपने राय ज़रूर रखिएगा। और चलिए फिलहाल बात करते हैं इसी Vivo Y12G smartphone की डिस्प्ले के बारे में। इस डिवाइस में दिया गया है 6.51 इंचेस का H D plus screen I P S L C D के साथ में। जी हाँ, फुल एच डी प्लस नहीं है, एच डी प्लस है, सेवन ट्वेंटी इंटू सिक्सटीन हंड्रेड के पिक्सल्स के साथ में आता है। 295 पीपीआई रखा गया है। डिवाइस के डिस्प्ले देखा जाए वाटर ड्रॉप स्क्रीन के साथ यहाँ पे नजर आ रहा है। देखा जाए कहीं ना कहीं एक अच्छा क्वालिटी का डिस्प्ले यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है। एक्सपीरियंस वगैरह काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगा। गेमिंग करते हो, वीडियोस देखते हो, क्योंकि ये एक बड़ा स्क्रीन यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है और कलर वगैरह भी ठीक ठाक है, इतना कुछ ज़्यादा बेटर भी नहीं है, लेकिन मैं कहूँगा कि एवरेज क्वालिटी का यहाँ पे डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है। डिवाइस के परफॉर्मेंस के ऊपर बात करूँ तो इस डिवाइस में दिया गया है three G B RAM and thirty two G B internal storage. इसके अलावा डिवाइस में जो प्रोसेसर दिया गया है वो क्वालकॉम की तरफ से है, Qualcomm Snapdragon four thirty nine octa core processor. और डिवाइस जो है वो एंड्रॉयड इलेवन से चलता है और यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम भी फनटच यानी Vivo का फनटच ऑपरेटिंग सिस्टम, जो Vivo की हर स्मार्टफोन में फनटच ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह इसी डिवाइस में फनटच ऑपरेटिंग सिस्टम इलेवन का यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है। यूजर इंटरफेस वगैरह काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगा और क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 439 एक बेसिक सा प्रोसेसर है, एक एवरेज क्वालिटी का परफॉर्मेंस डिवाइस में स्पीड के मामले में, गेमिंग के मामले में हमें देखने को मिलेगा। और इसके अलावा इसी डिवाइस में हमें देखने को मिलता है 5000 मिली एम्पियर का बैटरी, यानी बैटरी बैकअप ज़बरदस्त रहने वाला है डिवाइस में। और साथ में यहाँ पे 10 वाट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिलता है, यानी फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं है, 10 वाट चार्जिंग यहाँ पे सपोर्ट दिया गया है, चार्जर भी प्रोवाइड कर दिया गया है। और बैटरी बैकअप कहीं ना कहीं काफ़ी लंबे वक्त तक आप चला पाओगे क्योंकि डिवाइस में 5000 मिली एम्पियर का बैटरी दिया गया है। इसके अलावा डिवाइस में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है, फेस अनलॉक है, सभी ऑप्शन अवेलेबल है। और चलिए फिलहाल fingerprint scanner and face unlock set करते हैं और देखते हैं किस तरीके से ये परफॉर्म करता है डिवाइस में। डिवाइस में जो फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है वो पावर बटन के साथ में यहाँ पे साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है, यहाँ पे देख सकते हो। आ, मैं सेट कर रहा हूँ, काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ पे ऑलमोस्ट सेट हो चुका है। और यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी फास्ट एंड बढ़िया तरीके से डिवाइस को अनलॉक करता है जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है। और मुझे खास करके फिंगरप्रिंट स्कैनर काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। इसके अलावा फेस अनलॉक भी काफ़ी फास्ट है। डिवाइस में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है और देख सकते हो डे लाइट कंडीशन में बहुत ही बढ़िया परफॉर्म करता है डिवाइस की कैमरा। जी हाँ, सेल्फी के मामले में ज़बरदस्त है। इसके अलावा बॉके इफेक्ट के साथ यहाँ पे फोटोज क्लिक किया है। यहाँ पे थर्टीन प्लस टू मेगा पिक्सल का डुअल रियर कैमरा है, बहुत ही अच्छा डिटेल वगैरह देखने को मिलता है, यानी आउटडोर या फिर डे लाइट कंडीशन में ये डिवाइस ज़बरदस्त परफॉर्म करता है rear and front facing camera के मामले में। और indoor and low light condition में ठीक ठाक एवरेज क्वालिटी का यहाँ पे परफॉर्मेंस आपको कैमरा के मामले में देखने को मिलेगा। यानी कैमरा के मामले में कह सकते हैं Vivo Y12G जो स्मार्टफोन है वो काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन है। और चलिए फिलहाल बात करते हैं Vivo Y12G smartphone की प्राइस के बारे में। इसमें एक ही वेरिएंट हमें देखने को मिलता है जो three G B RAM and thirty two G B internal storage के साथ में आता है। डिवाइस में दो कलर है, एक पैंथम ब्लैक और ये Glacier Blue, दोनों ही काफ़ी इंटरेस्टिंग कलर है। और इसी स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में बताऊँ तो इस डिवाइस के प्राइस इंडिया में रखा गया है ten thousand nine hundred ninety rupees, यानी ऑलमोस्ट इलेवन थाउजेंड का डिवाइस है। तो ऑफलाइन मार्केट के हिसाब से Vivo Y12G smartphone को देखा जाए तो कहीं ना कहीं एक अच्छा स्मार्टफोन है। आप अगर परचेज करना चाहते हो तो ऑफलाइन ऑनलाइन कहीं से भी इस डिवाइस को परचेज कर सकते हो। तो यही है दोस्तों Vivo Y12G smartphone की Glacier Blue कलर का Unboxing और इस डिवाइस के बारे में। उम्मीद है आप सबको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।